Hello guys, gardening with Munawar channel में मैं आज आपको welcome करता हूं। गाइस, सब लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं सब लोग ठीक ठाक होंगे और अपना और अपनी फैमिली का अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। गाइस, आज की जो वीडियो है आपके लिए इन्फॉर्मेटिव है। इसको वीडियो स्टार्ट से लेकर एंड तक देखिएगा। अगर एंड तक देखेंगे तो आपको इजीली इसको समझ आ जाएगी कि करना क्या है। तो गाइस, ये है bogonvillea की कटिंग जो कि मैंने हंट की है। गाइस, ये नीचे से भी जड़ें बाकी हैं, कुछ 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 कट गई हैं, कुछ हैं, लेकिन गाइस ये ग्रो हो जाएगा। इसको कोई फंगस नहीं लगी हुई, किसी किस्म की कुछ नहीं हुआ। जब मैं इसे लेके आया था तो उसके बाद इसको मैंने पानी में डिप कर दिया। कल मैं लेके आया, सारी रात ये पानी में डिप रहा है और आज इसको मैं इस पॉट में लगाने लगा। तो गाइस, चौदह इंच का पॉट मैंने डिसाइड किया है। अब गाइस शुरू करते हैं इसको लगाना कैसे है। गाइस, ये लगभग लगभग तकरीबन यहाँ से अगर देखें तो ये ढाई फुट की, दो फुट की मैक्सिमम सवा दो फुट की ये कटिंग है। तो यहाँ तक यहाँ तक कटिंग है, यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक कटिंग है, तो दो फुट की कटिंग है। तो गाइज़, मैंने आपको पहले भी इस तरह की वीडियो आपसे शेयर की हुई है। आज मैं बिगिनिंग से बता रहा हूँ ताकि आप इस चीज़ को समझ जाएं और अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट कर सकें। जब भी आप अप्लाई करने लगें तो ये चीज़ों का ख्याल रखें। तो गाइज़, इसको जब आपने पानी में डिप करना है तो इसमें फंगिसाइड डाल देना है। फंगी फंगस अगर फंगस का कोई भी अटैक हुआ हो या मसला हुआ हो तो वो हल हो जाएगा। उसके बाद आपने एक पॉट लेना है चौदह इंच का, उसमें आपने इसको भर देना है। तो गाइज़ आए फिर शुरू करते हैं। तो गाइज़ सबसे पहले इसको साइड पे रखें हम। तो ये हमने चौदह इंच का पॉट डिसाइड किया हुआ है गाइज़। इसे हमें सबसे पहले ईंटें डालेंगे। ये गाइज़ गमला टूटा हुआ था तो उस गमले को मैंने इस्तेमाल कर लिया, छोटी छोटी ईंटों को ईंटें बना ली, टुकड़े बना लिए। तो गाइज़ ये सारा कुछ आपने गमले के अंदर डाल देना है। गाइज़ ये देखें फ्रेंड्स, ये देखें मैंने सारा कुछ इसके अंदर अंदर इसमें डाल दिया है पॉट के अंदर। इतना ही भरिएगा, इससे ज़्यादा ना भरिएगा क्योंकि कटिंग भी लगानी है हमने। तो इससे ये होगा कि आपका जो रूट बाउंड है ना वो नहीं होगा, यानी कि कल कल आपको आप अगर आ, निकालना चाहें गमले से बाहर पौधे को तो आसानी से निकल आएगा। और दूसरी बात यह है कि रूट बाउंड नहीं होगा, यानी कि नीचे तक जड़ें ज़्यादातर नीचे ड्रेनिंग होल से बाहर भी नहीं निकलेंगी। ये भी इसका एक टोटका है। यानी कि अक्सर औक़ात कहते हैं लोग नर्सरी में जो माली होते हैं वो ये कहते हैं कि ईंटें डाल दें आप, तो उससे फ़ायदा होता है। तो गाइस मिट्टी देख लेते हैं अब इसमें मिट्टी कौन सी इस्तेमाल करनी है हमने। तो गाइस ये हमारे पास मिट्टी है, ये मैंने भर ली है। ये मैंने इसमें रेत रेत और कुछ ईंटों का चूरा होता है जिसको कीरी कहते हैं, वो है शामिल किया। और ये मैंने काउडंक और इसमें एग शेल्स डाले हुए हैं, पत्ती डाली हुई है, चाय की पत्ती वगैरह। अब इसको हम मिक्स करते हैं गाइस। मिक्स करके ये तार निकला ही है, तार भी निकल आती गाइस, कोई बात नहीं। इसको अच्छी तरह आपने मिक्स करना है। तो गाइस इसको मिक्स कर लिया मैंने। अब ये इसमें डालेंगे, इसलिए डालेंगे ताकि नीचे थोड़ी सी ये सेट हो जाए, यानी कि थोड़ी सी डालेंगे ताकि हमारी कटिंग जो है वो, ये जो ईंटें हैं, ये जो हमने ईंटों के टुकड़े डाले थे, यानी कि वो अच्छे तरीके से सेट हो जाएं। तो गाइस इसको ज़रा हल्का सा इस तरह से कर लें, इतना ज़ोर से ना कीजिएगा कि गमला ही आपको टूट जाए। तो गाइस ये देखें, इसको और मिट्टी डाल दें जो आपने बनाई थी। बस गाइस इतनी मिट्टी काफ़ी है। अब ये जो कटिंग आपने ली थी, आपने इसका एंगल सेट करके बिल्कुल सेंटर में इसको लगा देना है। गाइस बिल्कुल सेंटर में इसको लगा देना है। थोड़ा और नीचे कर दें ताकि ये छुप जाए ज़रा आसानी से। उसके बाद आपने इसको मिट्टी भर देनी है गाइस, बस और कोई काम नहीं है। अब मैं मिट्टी और इसकी इसी की सेम कैटेगरी में सेम मिट्टी बनाऊंगा, अब और डालूंगा इसमें। ये देखें गाइस, तो इसमें दोबारा मिट्टी और जो मैंने बनाई है वो मैं इस पर डाल देता हूँ। गाइस आपने रेत रेत भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप रेत लाजमी डालिएगा क्योंकि इसके बगैर ड्रेनेज बनाना है हमने, सही अच्छा ड्रेनेज बनाना है ताकि हम इसमें पानी रुके ना, bogonvillea में पानी रुके ना। गाइस इसको अच्छी तरह सेट कर लें। और मिट्टी बकाया रह गई है वो और मैं इसमें ले आता हूँ और इसको भर देता हूँ। तो गाइस और मिट्टी इसमें इस तरह से शामिल करते हैं। गाइस bogonvillea का बोनसाई तैयार हो जाएगा, बड़ा खूबसूरत। आप इसको बोनसाई भी बना सकते हैं और आप अगर आप बोनसाई नहीं बनाना चाहते, ग्रो कराना चाहते हैं तो ग्रो भी करवा सकते हैं प्रॉपर, ये आपका अच्छा ग्रो हो जाएगा। तो गाइस इसके बाद अब इसको भर के पानी दे दें तो ये तक नीचे तक अपना पानी जज़ब हो जाए और ये सेट हो जाए। थोड़ा इसको इधर उधर कर लें ताकि ये अपनी जगह पे बैठ जाए।
तो गाइस मैं आपको ऐसा और पौधा दिखाता हूँ जो मैंने इससे पहले बनाया था, तो वो ग्रो हो चुका हुआ है, बोनसाई बन गया हुआ है मेरा। मैं उसको बढ़ने दे रहा हूँ ताकि वो बढ़े और अपना सेटिंग हो जाए। तो गाइस आपको उधर चलते हैं लेके। ये देखिए गाइस, ये मैंने पौधा बनाया था, बोनसाई बन गया हुआ है। तो गाइस काफ़ी बड़ा हो गया हुआ है, इसकी ब्रांचेस निकल आई हैं, ये ग्रो हो चुका हुआ है। और ये देखें गाइस, ये भी एक बोनसाई बनाया था, इसी तरह मैंने लगाया था, बड़ा बड़ा तना लगाया था, इसकी भी ब्रांचेस देखिए कितनी अच्छी निकली हुई है, ये देखें। तो ये एक छोटा सा लगाया था इसी तरह मैंने, इसकी भी ब्रांचेस निकली हुई हैं। तो गाइस इसी तरह आप अच्छी तरह लगा सकते हैं अपने प्लांट्स को, बोनसाई बना सकते हैं। ऐसे अगर मार्केट में लेने जाएँ तो बहुत महंगे मिलते हैं। तो गाइस ये देखें कितना अच्छा बोनसाई मेरा तैयार हो जाएगा। इन फ्यूचर में यहाँ से इसकी ब्रांचेस निकलाएंगी और ख़ूबसूरत ये बोनसाई बन जाएगा। तो गाइस मेरा इरादा यही है कि बोनसाई बनाऊँ। तो अगर बोनसाई का शौक़ रखते हैं आप तो इसी तरह की कटिंग बड़े से bogonvillea के पास जाके आप कटिंग भी ले सकते हैं उसको। अगर वो जिसका bogonvillea प्लांट अगर वो इसको निकाल के फेंकना चाह रहा है तो उसे आप मूड इसका ले सकते हैं, यानी कि जड़ें जड़ों समेत आप निकाल लें और ले आएँ। तो गाइस इसी तरह आप ये बोनसाई तैयार कर लें। तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। गाइस इसके बाद इसको आप शॉपर चढ़ा दें, फुल ओवर शॉपर, जब तक इसकी ब्रांचेस लंबी लंबी ना हो जाएं आप शॉपर ना उतारिएगा, यानी कि तीन तीन फुट की ना हो जाएं ब्रांचेस, तब तक शॉपर ना उतारिएगा। अब मैं इसको शॉपर भी चढ़ाऊँगा, लेकिन अभी फ़िल वक्त नहीं आपको दिखाऊंगा, लेकिन शॉपर आप इसको लाजमी कवर कर लीजिएगा। ओके जी, मेरे चैनल को लाजमी लाइक कीजिएगा। Bye bye.